साथियों युवाओं को जादा से जादा नए अवसर देना रोजगार के मोके देना ये NDA की प्रात्मिकता है जाद सही कहा साथ जी ने युवाओं को रोजगार के अवसर दस साल से दे रहे हैं अब अगर आप लोग पकोड़ा तलना ही नहीं चाहते हो तो इसमें हमारे साथ जी क्या कर सकते हैं और अगर कुछ समझ में ना आये तो हमारे साहब जी की तरह करोचंदा का धंधा और राममंदिर बन ही गया है बजाओ घंटा बिचारे हमारे साहब जी किस-किस को समभा लें महिगाई को समभा लें या बेरुजगारी को समभा लें या किसान के खेतों से सान्ध भगाएं वैसे ही समय हमारे साहब जी को अभी रोजगार की बात नहीं करनी चाहिए इस समय हिंदू-मुस्लिम और मंगलसूत्र पर बात करनी चाहिए विकास बेयोजगारी महिंगाई अभी जरूरी नहीं है और घंगोर बेजिती करते हुए कुछ लोग कहते हैं लोग हाथी घोड़ा पाल कर उतना नहीं कमा पाते हैं जितना डानी अंबानी ने एक गधा पाल कर कमा लिया है सबसे मस्त रोजगार दिया है साहब जी ने और पनीर के पकवड़े गुजरात के भगवड़े बड़े फेमस हैं कोई पैसा लेकर भाग गया तो कोई बीबी छोड़ कर भाग गया इन्ही सब को साइद साहब जी रोजगार बता रहे हैं मणीपुर एक साल से जल रहा है वहां इस्तुरियों को नंगा घुमाया गया पहलवान बेटियों को रोड पर घसीटा गया किसानों के रास्ते में नुकीले कील लगवाया गया और तो और जहां इनकी डबल इंजन की सरकार है वहां आदवासी के मुह पर मूता गया हमारे साह जी का खेल इसलिए नौकरियों के पेपर में होता है खेल और यूवामों का निकल जाता है तेल कजब बेजती है यही है इन नेता लोगों का रुजगार नहीं किसी चवराहे पर बेजते पानी के बातासे दसके चार और नहीं हो पाता विदेश घूमना ना पहन पाते अ मोर्णा झाल झाल